दोस्तों, आज तुर्की की तरफ से पाकिस्तान को एक ऐसा झटका दिया गया है जिसकी वजह से पाकिस्तान पूरी तरीके से तिलमिला उठा है और जो हथियार तुर्की ने पाकिस्तान को देने से बिल्कुल साफ-साफ मना किया है, इसी हथियार के दम पर पाकिस्तान ये ख्वाब देख रहा था कि हम भारतीय वायुसेना का मुकाबला करेंगे। लेकिन पाकिस्तान के जले पर तुर्की ने नमक तो जब छिड़क दिया जब यही हथियार तुर्की ने अमेरिका के एक फ्रेंडली कंट्री को दे दिया। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि पाकिस्तान की वायुसेना तुर्की से 30 की संख्या में टी वन ट्वेंटी नाइन हेलीकॉप्टर को लेना चाहती थी। इस पूरी ही डील की कीमत पाकिस्तान की वायुसेना को 1.5 बिलियन डॉलर पड़ने वाली थी और तुर्की जल्द ही इन हेलीकॉप्टर की डिलीवरी भी पाकिस्तान को शुरू करने वाला था। लेकिन एंड टाइम पर अमेरिका की एंट्री हुई और अमेरिका ने तुर्की को बिल्कुल साफ-साफ बोल दिया कि आप इन हेलीकॉप्टर की डिलीवरी पाकिस्तान को बिल्कुल भी नहीं करेंगे। हालांकि तुर्की अमेरिका की इस बात को बिल्कुल भी नहीं मानना चाहता था, लेकिन तुर्की के सामने सबसे बड़ी मजबूरी ये आ गई कि जो तुर्की के टी वन ट्वेंटी नाइन हेलीकॉप्टर में इंजन लगा हुआ है वो एक अमेरिकन इंजन है और अमेरिका ने तुर्की को इस इंजन का लाइसेंस देने से बिल्कुल मना कर दिया, जिस कारण मजबूर होकर तुर्की ने पाकिस्तान को टी वन ट्वेंटी नाइन हेलीकॉप्टर देने से बिल्कुल साफ-साफ मना कर दिया। लेकिन पाकिस्तान के जले पर नमक तो जब छिड़का गया जब तुर्की ने टी वन ट्वेंटी नाइन हेलीकॉप्टर की डील को फिलीपींस के साथ साइन कर लिया, क्योंकि फिलीपींस और तुर्की के बीच 6 टी वन ट्वेंटी नाइन हेलीकॉप्टर की डील साइन हो गई और अब इन हेलीकॉप्टर की डिलीवरी भी तुर्की की तरफ से फिलीपींस को कर दी गई है और पाकिस्तान केवल तुर्की का मुंह ही देखता रह गया। फिलीपींस ने तुर्की के साथ 6 टी वन ट्वेंटी नाइन हेलीकॉप्टर की डील को दो सौ उनहत्तर मिलियन डॉलर में साइन किया था, यानी कि फिलीपींस को एक हेलीकॉप्टर की कीमत 45 मिलियन डॉलर यानी कि 370 करोड़ के आसपास पड़ी है। और जो पाकिस्तान के मंत्री उछल उछल कर ये बोल रहे थे कि हम अमेरिका को व्हाइट हाउस में घुसकर मारेंगे, आज उन मंत्रियों को भी पता चल गया होगा कि फालतू बोलना कितना ज्यादा भारी पड़ सकता है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या अमेरिका ने पाकिस्तान को टी वन ट्वेंटी नाइन हेलीकॉप्टर की डिलीवरी रुकवा कर सही किया, हाँ या फिर ना? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.